टाइप आफ फायर संगुसर मतलब फायर संगुसर कितने तरहके होते हैं तो फायर संगुसर बहुत तरहके होते हैं पहला होता है बाटर टाइप फायर संगुसर एक और है बाटर में बाटर मिश्ट तो बाटर टाइप फायर संगुसर वो किसमें यूज होता है जैसे कि कपड़ा पेपर में आग लगता है उसमें बाटर टाइप फायर संगुसर यूज होता है और कहां यूज नहीं करना चाहिए एलेक्ट्रिक के फायर में और कुकिंग आग लगी घर में गैस के कारण वहां पर यूज नहीं करना चाहिए बाटर का अश्टन गुसर और जो मिश्ट निकलता है कोहरा उसको आप सब जगा यूज कर सकते हैं तो वाटर मिश्ट जो इस्ठनगुसर है लेटेस वर्सन है उससे वो पानी नहीं निकलता है पर उससे क्या निकलता है, मिश्ट मतलब कोहरा, वो कूलिंग एफेक्ट देता है, तो वो आप सब जगाए उच कर सकते हैं, अभी एउरोप में इसकी चलन बहुत जादा है, इंडिया में वाटर मिश्ट एक सुनगुसर नहीं चल रहा है अभी, सिर्फ एक दो कमपनिया ने यह लाया है, बाकी निन्ने नहीं लाया है, दुसरा है, CO2 टाइप फाइरस रुपी होगी है, तो CO2 फाइरस रुपी होगी है, जहाँ पर व्हां अग लगया हो, चाएक सब जगा यूज कर सकते हैं और फोम टाइप आपको बुझा करके उड़ जाता है तो किली एज़ेंट फायर संगुसर आप सब जगा यूज कर सकते हैं और फोम टाइप आपको बुझा जगा जगा पकली शाने अर फोम जहां पे आग लगी पिट्रोल की आग लगी वहां पर आप उसे यूज कर सकते हैं और ड्राइ केमकल अश्टन जगुसर बोल सकते हैं या एवी-सी टाइप अश्टन जगुसर इसको बोलते हैं वो A class, B class और C class में आप उसे यूज कर सकते हैं पर वो ज्यादा electrical के आग में वो जाता उतना उप्योगी नहीं है ऐसे उसको ABC टाइप शन्गुसर को All टाइप का फायर शन्गुसर बोलते हैं परन्तु वो ज्यादा electrical के 1000 बोल्ट में आगर आप यूज करेंगे तो उसमें वो काम उतना effective नहीं है वेट chemical टाइप शन्गुसर ये especially kitchen के लिए बनाया गया उसको K टाइप शन्गुसर भी बोलते हैं मतलब kitchen वेट chemical जो kitchen fire के लिए, wild fire के लिए बहुत अच्छा होता है तो आप उसे kitchen में ही यूज कीजे इस तरह, इतने तरह के fire sun गुसर होते हैं और इसके uses है एप वीडियो कैसा लगा? कमेंट बॉक्स में लिखें नए हैं तो हमारे channel को subscribe करें bell icon दवाए, bell घंटी बजाए तो आपको notification मिलेगा जय हिन, जय भारत